सब्सक्राइब नमस्ते कैसे हैं आप बढ़िया हूँ नमश्कार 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 बहुत पूरी इंडस्टी में देखा जाता बहुत ज्यादा आज कल बावाल चल रहा है मैं उसके कुछ चर्चा करना जाता हूँ आज खेसारी लाली आदो जी बिहार के रहने वाले मैं जानता था संजे जी कि आप चुकी खुराफाती पत्रकार हैं कुछ अजीब सा सवाल लेके ही आएंगे खेर आपकी आदत से मैं परिशित हूँ बात खेसारी जी के दिल में क्या दर्द है या किस परिश्थिती से गुजरे हैं मुझे मालुम नहीं इसलिए मुझे बोल बना उचित नहीं लेकिन सुसाइट करने की बाद खेसारी जीसे बहादूर नौजवान से मैंने उमीद नहीं की थी जो बहादूर होता है वहात महत्या की बात सोचना उच्चारण भी नहीं करेगा सोचेगा भी नहीं उन्होंने यह भी बात बोला है कि मैं ऐसा कमजोर देखे मुझे लगता है कि यह 43 वा वर्षा इस इंडस्ट्री में मुझे काम करते हुए मेरे जीवन में तो एसी नौबत नहीं आए कि मेरे मुझे ऐसे शब निकले तो बहुत कुछ आप पर भी निर्भर करता है आप सबों के साथ मिल जूल के रहिए सबों के साथ सने प्यार बना के रखिए बैमनश्च नहीं चूकि जिसको जितनी सफलता मिलनी है उतनी मिलती है न किसी के रोके कोई रुका है न किसी के चाहने से कोई बड़ा हुआ है वो इनसान के अपनी मेहनत होती है तो मुझे नहीं लगता है कि आज इतने सफल कलाकार खिसारी जी के जीवन में ऐसी कोई परिस्थिती पैदा हो रही होगी जहां उन्हें ऐसा बोलना पड़ा है, वो मेरा बच्चा है, कभी मिलेगा तो मैं उसे समझाऊंगा हाँ, खिसारी, आप हमेशा मुझे बाबुजी कहते हैं, उस रिष्टे के तहत कर रहा हूँ, आप एक बहादूर नौजवान है, आपने जिन्दगी की बहुत बड़ी लड़ाई लड़की इस मकाम को पाया है, ऐसे शब्द मत बोलिए, बहुत सारे नौजवानों की हिम्मत आप आइडियल हैं, लोग आपको फॉलो करते हैं, मैं उमीद करता हूँ कि दुबारा ऐसे शब्द आप नहीं बोलेंगे, थैंक्स.